जिमीकंद का भरता या चोखा बनाने के लिए सबसे पहले हम जिमीकंद को बॉईल करेंगे। तो जैसे आलू बॉईल करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से इसे बॉईल करना है। इसके बाद इसे मैश कर लेना है अच्छे से और इसके बाद इसमें मिलाएंगे नमक, लाल मिर्च का पाउडर, हरी मिर्च बारीक कटी हुई, क्रश की हुई लहसुन की कलियां। तो दो लहसुन की कलियां मैंने यहाँ पर ली, इसे क्रश कर लिया था। और इसके बाद इसमें मिलाएंगे सरसों का तेल और नींबू, साथ में मिलाएंगे कलौंजी यानी कि मंगरेल, और सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। इसके बाद हमारा ये जिमीकंद का भरता चोखा जिसे भी आप कहते हैं तैयार हो जाएगा। तो इस तरीके से ज़रूर बनाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और अच्छा लगने पर फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिए, कमेंट करके शेयर कीजिए कि Recipe आपको कैसी लगी। मिलते हैं नई Recipe के साथ नई वीडियो में। धन्यवाद।